हलो विएर्ज आज का जो हमारा वीडियो है वो है प्रोनाउन को लेकर जिसमें मैं आज आपको कुछ शौटकुट रूज बताऊंगी कि आप जल से जल एरे डिटेक्शन कैसे कर सकें और इंग्लिश में फोल मार्क्स कैसे ला सकें तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो देखें दोस्तो आज का जो हमारा टॉपिक वो है प्रोनाउन को लेकर जिसके अंतरगार जो फॉर्स्ट रूल है वो है यूज दु पर्सनल प्रोनाउन in the order of 231 जो personal pronoun है उसको हम 231 के order में यूज़ करेंगे अब आप लोग पूछेंगे कि 231 क्या है देखिए 2 से मतलब है 2nd person से 3 से मतलब है 3rd person से और 1 से मतलब है 1st person से तो अगर हम personal pronoun यूज़ कर रहा है तो वो हम 231 के order में यूज़ करेंगे for example he and you are to finish it देखिए बोल रहा है he and you are to finish it तो ये जो हमारा है sentence ये बिलकुल गलत है क्योंकि यहाँ पर personal pronoun यूज़ हो रहा है और यहाँ पर देखिए order बिलकुल गलत है he and you का होगे you, he and I are to finish it अब इन दोलों sentence को compare कीज़िए देखिए इसमें 2, 3, 1 order है are to finish it मतलब ये क्या है हमारा sentence बिलकुल सही है वही पर भी अगर कही पर यहाँ पर एक exception है अगर आपको sentence में कही guilt महसूस हो रही है ठीक है तो अगर sentence में कही guilt जैसी चीज़ आ रही है तो वहाँ पर जो order हो जाएगा वो हो जाएगा 1, 2, 3 ओके 1, 2, 3 ओर्डर हो जाएगा इसलिए मैंने sentence के बाद 1, 2, 3 लिखा है 1 मतलब 1st person 2nd मतलब 2nd person 3 मतलब 3rd person अब example देख लिखे लिए है I मतलब 1st You मतलब 2 और He मतलब 3 ओके I, You and He have committed the sin तो ये था हमारा example जो exception को लेकर था अब चलिए ये second rule पे आते हैं जो second rule हमारा है वो ये है when a pronoun stands for collective noun used in singular form अगर pronoun as a collective noun use हो रहा है प्रोनाउन collective noun की जगा पर stand कर रहा है तो हम singular form use करेंगे देखें, collective noun क्या होता है आपको पता ही है जैसे की committee army jury jury इस तरीके से जो होता है वो पूरा अगर वो क्या होता है collective noun होता है for example हम देख लेते है the army has ये देखिए the army collective noun है has क्या यूज कर रहे हैं singular form of work left its headquarters army ने अपने headquarters छोड़ दिये है अब देखिए यहाँ पर इस चीज में तोड़ा सा exception है exception नहीं कह सकते है यह वह ज़कते है कि यहाँ के जो second example इबाद देख लिजा the committee were divided in their opinion यहाँ पर आप बूलेंगे कि यहाँ पर हमने plural लिया है बट यहाँ पर singular लिया है ऐसा क्यों देखिए ऐसा आपको तब करना है जब आप as a whole ले रहे हूं ओके as a whole ले रहे हूं तो आप singular form of verb यूज करेंगे पर अगर several individual ले रहे है several individual ले रहे है तो आप क्या यूज करेंगे form plural form of verb ओके तो चलिए हमारा third rule देख लेते है third rule जो हमारा है वो है the reciprocal pronouns each other and one other ओके आप यह rule क्या है यह हम example से समझते है देखिए the two sister hate each other यह आपको यहाँ पर एक चीज याद रखनी है कि each other जब यूज होगा जब दो person है टो person है जब तब each other यूज होगा और one another यूज होगा जब more than two person है तो each other यूज होगा two person के लिए one another यूज होगा more than two के लिए आप देखिए the two sister two sister है hate each other तो हमने यहाँ पर यूज किया each other वही the five brother love one another यहाँ पर हम यूज कर रहे है one another और यहाँ पर क्या है more than two है five brother है तो हमने यहाँ पर यूज किया one another तो यह था मारा आज का वीडियो next rule के लिए मिलते है अगले वीडियो में thank you